हाँ भाई, A B C number of elements in the set this, F is not one one, ठीक है। तो बच्चों ये आपका डोमेन रेंज का ही सवाल, ठीक है, ओके। बच्चों डोमेन में कितने एलिमेंट रखे, तीन दे रखे हैं ना, और यहाँ पर कितने एलिमेंट है, चार है, ठीक है। इसने बोला है two belongs to F of A. F of A का मतलब क्या हुआ, एफ ऑफ ए मतलब कि रेंज की बात कर रहा है, रेंज में आपका टू होना चाहिए, ठीक है, और वन वन नहीं है। अच्छा बच्चों वन वन क्या होता है, केवल नाम मात्र बच्चों वन वन फंक्शन ये होता है ना, अलग अलग एलिमेंट्स का अलग अलग इमेज आ जाए तो क्या कहते हैं उसको, वन वन कहते हैं ना, ठीक है। यहाँ पर कुछ खाली भी छूट जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस इतनी सी बात यूज हो रही थी, इसीलिए मैंने इसको डोमेन रेंज में रखा, क्योंकि इसमें क्या है आपको रेंज का ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कि टू आपका रेंज में होना चाहिए। बच्चों आइए मैपिंग करते हैं, मैपिंग बनाते हैं। यहाँ पर आपने ले लिया ए बी सी, ठीक है, यहाँ पर आपने ले लिया वन टू थ्री फोर। बहुत सिंपल, बहुत प्यारा सा डोमेन रेंज का ही सवाल है ये। टू आपका रेंज में होना चाहिए, ठीक है, ओके, टू रेंज में होना चाहिए, और बच्चों वन वन नहीं होना चाहिए। तो वन वन तो बहुत छोटी बात है बच्चों। अगर मान लो मेरे को डोमेन में, सॉरी रेंज में तीन एलिमेंट हुए तो क्या ये वन वन होगा? टू अगर इसमें आ रहा है, वन टू थ्री फोर मैंने बना लिया बच्चों, तो ऐसा कर सकते हैं एक केस या तो तीनों की मैपिंग टू के साथ हो जाए, ठीक है, केस वन, यानी कि ए बी सी तीनों, ठीक है, ऐसा। तो बच्चों ये तो एक ही आ जाएगा, एक ही फंक्शन बनाइए, है ना, ये तो बहुत ही सिंपल केस था। दूसरा केस क्या हो सकता है बच्चों, I hope बहुत आराम से अपने को समझ में आ रहा होगा, बहुत ही लल्लू सवाल है ये, कुछ भी नहीं है इस सवाल में, ठीक है ना, ठीक है बच्चों। टू के साथ साथ एक और एलिमेंट हो सकता है, क्योंकि तीन लोग हैं तो तीन का तीन के साथ तो वो तो वन वन आ जाएगा ना, तो एक और लेना है, तो कोई और एक एलिमेंट ले लेते हैं ना, मान लेते हैं उसको लिया अपन ने थ्री सी वन से ना, मान लो थ्री को ले लिया एग्जाम्पल के लिए, है ताकि विजुअलाइज भी होता रहे आपको, अच्छा ओके सर ने थ्री सी वन से एलिमेंट थ्री को सिलेक्ट किया है। अब बच्चों मैप करते हैं ना, मैप करने के लिए क्या किया, अच्छा बच्चों मैप करने के लिए अपने को कोई दो का इमेज, कोई दो का A B B C C A, यानी कि ग्रुप फॉर्मेशन करना पड़ेगा। तीन चीजों के अपने को दो ग्रुप बनाने पड़ेंगे, एक में दो और एक में एक, ठीक है। तो तीन चीजों के बच्चों ग्रुप फॉर्मेशन का तरीका क्या होता है, ये आपका ग्रुप फॉर्मेशन नीले रंग से लिखा हुआ है ग्रुप फॉर्मेशन, ठीक बच्चों यहां पर मैंने नीले रंग से नीला स्टेप दिखाया है। एग्जाम्पल के तौर पे ए बी का एक ग्रुप बना और सी का एक ग्रुप बना, एग्जाम्पल के तौर पे, है ना, ठीक है। अच्छा बच्चों अब क्या कर सकते हैं, दो यहां पर है, दो यहां पर है, इनको बांटना है कि ए बी चला जाए टू के पास, सी चला जाए थ्री के पास, या फिर सी चला जाए टू के पास या ए बी चला जाए थ्री के पास। तो डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका और कलर से लिख दूं।
रेड से लिख देता हूँ। जो दो चीजें दो जगह डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका क्या हो जाएगा, टू फैक्टोरियल, है ना। तो थ्री थ्री नाइन एटीन है, ये एटीन आ रहा है। जो टोटल आंसर कितना आ जाएगा, नाइनटीन आ जाएगा, ठीक है। कैसा लगा ये लल्लू सवाल, इजी था? कितना टाइम लगा बताओ आपको? हल्का फुल्का सा पीएनसी, हल्का फुल्का सा ग्रुप फॉर्मेशन, नहीं भी आता हो तो भी पता है A B B C C है, तीन है।